इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top five Android photo editing apps two thousand nineteen, जो है professional and also user friendly. तो अगर आप भी अपने सोशल मीडिया साइट में ऐसे फ़ोटो देना चाहते हो तो फ्रेंड्स इस वीडियो का पूरा देखिए। और हाँ, अगर आप मेरे channel पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
नंबर पाँच पे है adobe photoshop express. दोस्तों अगर photo editing या वीडियो एडिटिंग की बात आता है तो adobe Photoshop का नाम सबसे पहले आता है। तो फ्रेंड्स अगर आप अपने फ़ोटो को थोड़ा रिटच देना देना चाहते हो, थोड़ा बहुत फिल्टर वगैरह देना चाहते हो, थोड़ा क्रॉपिंग या कोई टेक्स्ट ऐड करना चाहते हो, या फिर कोई फ्रेम ऐड, या फिर आप अपने फ़ोटो का जो कलर एडजस्टमेंट है वो एडजस्ट करना चाहते हो, तो आप adobe photoshop express से आसानी से कर सकते हो। इसे यूज़ करना भी बहुत आसान है। इसमें सब जो फीचर्स है वो हालांकि बहुत ही बेसिक फीचर्स है, पर जिसके ज़्यादा नॉलेज नहीं है वो आसानी से इसे यूज़ कर सकते हो। नंबर फोर पे आता है स्नैपसीड। ये गूगल का प्रोडक्ट है फ्रेंड्स और ये एक प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर है। इसमें हर एक ऑप्शन आपको मिल जाता है, पर इस ऑप्शन को, ये टूल्स को यूज़ करने के लिए आपको काफ़ी नॉलेज की ज़रूरत है। तो अगर आप एक प्रोफेशनल फोटोग्राफ़र हो, एक प्रोफेशनल एडिटर हो, तो ये सॉफ्टवेयर आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। अगर आप स्नैपसीड को सही तरह से यूज़ कर सकते हो तो दोस्तों ये आपको बेस्ट रिजल्ट दे सकता है। इसके लिए आपको नॉलेज चाहिए। फिर इसके नीचे आपको मिल जाएगा स्टाइल्स, यहाँ पे कुछ फिल्टर्स वगैरह आपको मिल जाएगा। फिर आपको नीचे दिखेगा मिडिल में टूल्स, टूल्स में आपको सब ऑप्शन मिल जाएगा फ्रेंड्स। नंबर तीन पे आता है फोटो लैब। इस एप्लीकेशन को अब तक सौ मिलियन टाइम्स डाउनलोड किया हुआ है। तो फ्रेंड्स अगर आप एक इंस्टाग्राम यूज़र हो और आपको इंस्टाग्राम में आपको फ़ोटो डालना अच्छा लगता है तो ये जो ऐप्स है ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल हो सकता है, क्योंकि इसमें बहुत तरह से फ़िल्टर्स, इफ़ेक्ट्स और जो ओवरले होता है ये आपको मिल जाएगा। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको फ़ोटो को, वो फ़िल्टर्स को चूज़ करना है, ओवरले को चूज़ करना है, फिर आपको फ़ोटो सिलेक्ट करना है, फिर नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पे जो है सब प्रीमेड है, आपको मैनुअली कुछ नहीं करना होगा। और अगर आप चाहते हो आपका खुद का कोई कॉम्बिनेशन बनाना तो वहाँ पे एक कॉम्बो बोल के एक ऑप्शन है, उससे आप आपका खुद का जो कॉम्बिनेशन है उसे आप बना सकते हो। आपका खुद का जो ओवरले फिल्टर से आपने आपका खुद का कोई जो इमेज है वो आप बना सकते हो और ये सर्वर में स्टोर रहेगा और इसे आप दूसरा कोई भी चाहे तो दूसरा कोई भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स।
नंबर दो पे आता है cyber link photo director. Friends, ये बहुत ही यूज़फुल सॉफ्टवेयर है और इसे यूज़ करना बहुत ही आसान है। ये ये एक बहुत ही यूज़र फ्रेंडली फ़ोटो एडिटर है। और फ्रेंड्स, इसमें दो वर्जन आता है, इसमें फ्री वर्जन भी आता है, प्रीमियम वर्जन भी आता है। इसमें इनबिल्ट कैमरा है, उसके साथ आप चाहे तो लाइव जो फिल्टर्स है उसे भी यूज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स, ये जो एप्लीकेशन है ये बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है। नीचे आपको आ, सारा जो ऑप्शन है वो अवेलेबल हो जाता है। और फ्रेंड्स, इस आ, जो एप्लीकेशन का सबसे अच्छी बात है, यहाँ पे जो इफेक्ट्स है, जो फिल्टर्स है, इसमें जो थंबनेल थंबनेल में जैसा दिखाता है एग्जैक्टली वैसा ही फ़ोटो आपको मिलेगा। थंबनेल में आपको दिख जाएगा कि आपका फ़ोटो कैसा है। और इसमें आपका जो कोई ऑब्जेक्ट रिमूव करना है तो रिमूव कर सकते हो आप, आ, कोई किसी को मूव कर सकते हो, किसी को कट आउट कर सकते हो। जो बेसिक सॉफ्टवेयर है सब आपको मिल जाएगा और इसे यूज़ करना भी बहुत ही आसान है। ठीक है, तो मेरे लिए ये जो सॉफ्टवेयर है बहुत ही यूज़फुल रहा। मैं बहुत इस सॉफ्टवेयर को यूज़ कर सकता हूँ और तो आप भी ज़रूर इसे ट्राई कीजिए, ये बहुत ही यूज़फुल सॉफ्टवेयर है। इसमें आपको crop and rotate, transform, adjust, remove clone, effect, splash, cutout, mirror, blender, overlay, blur tools, portrait tools, instafill, sticker, frame, scene सब मिल जाएगा फ्रेंड्स। इससे आप एक बहुत ही अमेजिंग फ़ोटो क्रिएट कर सकते हो। इसे यूज़ करना बहुत आसान है। इसे यूज़ करने में करने के लिए आपको ज़्यादा नॉलेज भी नहीं चाहिए, आप बहुत आसानी से सब कुछ कर सकते हो। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। फ्री वर्जन में भी आपको बहुत सारा इफेक्ट्स जो ओवरले है वो मिल जाएगा। इससे भी आप बहुत ही बढ़िया पिक्चर्स क्रिएट कर सकते हो। और अगर आप प्रीमियम वर्जन लोगे तो आपको सारा का सारा फीचर्स आपको मिल जाएगा। फ्रेंड्स, नंबर वन पे आता है पिक्सआर्ट। तो ये एक ऐसा ऐसा एप्लीकेशन है जो मस्ट have application है, आपका फ़ोन में होना ही चाहिए। ये अगर आप इंस्टॉल करोगे तो आप इसे ब्यूटीफुल कोलाज जो है वो आप बना सकते हो, आप बैकग्राउंड क्रिएट कर सकते हो। आप यहाँ, और ये खास बात है इसमें जो बहुत सारा इसका डेटाबेस है, यहाँ पे बहुत सारा फ्री जो फोटो ही आपको मिल जाएगा, उसे आप फ्री एडिट कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। और फ्रेंड्स, इसको यूज़ करना बहुत आसान है इसमें। और इसमें जो ऑप्शन है, जो फिल्टर्स, ओवरले और इफेक्ट्स है, वो डे बाय डे वो पिक्सआर्ट अपडेट करता है। अगर इसको आप अपडेट करोगे तो आपका नया नया जो इफेक्ट्स है वो मिलेगा। इसका दो वर्जन आपको मिल जाएगा, प्रीमियम वर्जन और फ्री वर्जन। फ्री वर्जन भी काफ़ी यूज़ यूज़फुल है, इससे भी आप बहुत ही ब्यूटीफुल फ़ोटो आप बना सकते हो। इसमें इसमें बहुत सारा स्टिकर मिल जाता है फ्रेंड्स। और एक ख़ास बात है, अगर आप स्टिकर ऐड करना चाहते हो तो तो यहाँ पे आप खुद का जो स्टिकर है उसका आप ऐड करके फ़ोटो में डाल सकते हो। यहाँ पे आपका खुद का जो स्टिकर है उससे आप बना सकते हो और ऐड कर सकते हो डेटाबेस में। तो ये बहुत ही यूज़फुल है, आपको फ़ोन में ये होना ही चाहिए। अगर आप एक ऐसा पिक्सार्ट अगर आप इंस्टॉल कर लोगे तो आपका दूसरा जो कोई photo editing apps है उसे आपको इंस्टॉल करना नहीं पड़ेगा। इससे आप इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर हर जगह बहुत ही खूबसूरत फ़ोटो आप बना के आप अपलोड कर सकते हो फ्रेंड्स। और एक बात, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे चैनल को LIKE कीजिएगा, मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, ये वीडियो को LIKE कीजिएगा। कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ आप COMMENT में पूछ सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.